हारु फिक्स सैमसंग गलेक्सी या बेटरी स्लो चार्जिंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों स्वागर आप सभी का थिकराच योटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवास में बेटरी स्लो चार्जिंग प्रॉब्लम सॉल्फ के से कर सकती हैं अगर दोस्तों आपके जो बेतरी हैं काफी जादा स्लो चार्च हो रहा है ठीक है अगर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरू देखेगा यहाँ पर दोस्तों मैं आने को मिलेगा सॉलुशन्स रीजन्स और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकून को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पेसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन कैबल है उसके वजह से भी प्रॉब्लम होते हैं ठीक है तो आप दोस्तों हमेशा एक और जीनल चार्जर ही यूज़ करें अपने मोबाइल पर अगर दूबली के चार्जर वगरा यूज़ करते हैं और आपके मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपर्ट करते हैं तो दोस्तों पीन डेमेङज हो जाते हैं जब पीन डेमेज ह motivo तब आपका चार्जिंग स्लोह जाते चार्जिंग करते हैं अगर आप गेमिंग पगयरा करते हैं तब भी दोस्तों को प्रोब्लिम होगा और सासरा काफी जदा स 여자 आईका वज्ट सब्सके बाद हमेशा हमेशा चार्जिंग फ्लोई होते रहेगा ठीक है यारी कि आपको गेमिंग नहीं करना है जब आप चार्जिंग करते हैं ठीक है इस चीज़ को आपको एवोइड करना है उसके बाद अपका कनेक्शन्स जैसे की वाइफाई ब्लूटूट या फिर मोबाइल डेटा मोबाइल होत्सपोर्ट लोकेशन अगर यह सब एसी ओन पड़ा हुआ है बीना मतलब के तो आपको यह सब भी बन करना होगा और यह चेक करना होगा कि आपके मोबाइल पर ऐसा कोई अप्लिके का अप्लिकेशन को भी आप करना है मोबाइल इसपेस का इसको कि फ्री आप करें मोबाइल डेवाइस के जो खेश हे उनको भी क्लियर कीजिए फाइल मेनेजर भी जाकि आपको कई सारे खैश मिल जाएगा उनको भी डी डिलेट करें ठीक है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा बेटरी and device कियर तो जाके दोस्तों एक बार आप अपने बेटरी चेक करें यहाँ पर आपको क्या करना है optimize now पे click करना है उसके बाद सारे बेटरी optimize हो जाएगा 100% आपका यहाँ पे बेटरी जो है वो set हो जाएगा ठीके उसके बार आब बेटरी पर जाएए more setting पर click करें फास चाड़िंग का option है तो फास चाड़िंग को enable कर दे ठीके तो फास चाड़िंग को enable कर दे और adaptive battery इसको भी enable कर दे तो इस तरह के से दोस्तों आप यहाँ पर थोड़ा सा अपना बेटरी को अप्टिमाईज करके सेफ कर सकते तो इस तरीके से दोस्तो आपका जो बेटरी स्लो प्रोब्लेम है वो काफी हद तक फीक्स हो जाएगा सारे साथ दोस्तो यहाँ पर जब हम सौफ़ेर अपडेट नहीं करते हैं तब दोस्तो हमें प्रोब्लेम आ जाते तो उसके लिए दोस्तो आपको जाना है सौफ़ेर अपडेट में एंद दोस्तो आपको यहाँ पर सौफ़ेर इंस्टॉल करना है ठीक है सौफ़ेर को अपडेट करना है software को install करना है और दोस्तों इससे आपका battery slow charging problem fix हो जाएगा ठीक है तो यह सारे solutions आप कर सकते हैं सारे साथ में दोस्तों जो भी मैंने आपको reason बता है उसमें भी आपको ध्यान देना है लेकिन दोस्तों यहापर मानने जिए आपने सारे solution करके देखा फिर भी problem solve नहीं हो रहा है तो एक बार आप अपने mobile को factory data reset कीजिए उसके लिए general management पर जाना है और आपको reset का option मिल जाएगा and then factory data reset पर click करके reset कर देना है ठीक है by any chance इसके बाद भी ना हो तो आप किसी भी technician के पास या फिर service center के पास जाके अपने problem को fix कर सकते क्योंकि दोस्तों आपका battery आपर खराब हो चुका है या तो फिर आपका charging जो पीन रहते हैं वो खराब हो चुका है mobile का ठीक है तो उसको change करने के बार repair करने के बाद ही problem solve होगा तो इस तरीके से दोस्तों solve किया जाते है बेटरी slow charging problem उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा thanks for watching